आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपकी गाड़ी के RPM meter के बारे में। तो दोस्तों, हर गाड़ी में RPM meter ऑलमोस्ट आता है, कुछ गाड़ी के बेस वेरिएंट में नहीं आता, बाकी लेकिन मैक्सिमम गाड़ी में आपको RPM meter मिल जाता है। जो आपका एमआईडी होता है स्टीयरिंग के आगे, उसमें आपका RPM meter होता है। लेकिन उसके बहुत सारे यूजेज होते हैं जिसको अगर आप अच्छे से समझ जाएंगे तो आप उसका मैक्सिमम बेनिफिट ले पाएंगे, उसका आप फ़ायदा उठा पाएंगे। हम में से कुछ लोगों को कुछ चीज़ों के बारे में पता होता है लेकिन बाकी चीज़ों के बारे में पता नहीं होता है। तो आज के वीडियो को बनाने का पर्पज़ यही है ताकि आप सबको उसका सारा फीचर पता चल जाए, ताकि आप उसका मैक्सिमम बेनिफिट उठा पाएँ। तो चलिए चलते हैं गाड़ी के अंदर, उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं भी आ गया हूँ गाड़ी के अंदर और अभी जो आपकी आप पूरा एमआईडी देख रहे हो ये है TATA tiago की एमआईडी। तो TATA tiago XZ प्लस अभी है जिसमें बैठा हुआ हूँ और टियागो में ऑलमोस्ट सब में अभी सेम आईडी आती है, चाहे आप बेस मॉडल लीजिए चाहे आप टॉप मॉडल लीजिए। तो एक अच्छी बात है, तो ये एमआईडी जो है TATA tiago की एमआईडी है, इसमें सब कुछ दिया गया है डिजिटल। तो इसमें आप इधर देख रहे हो आपका RPM meter है और इधर की साइड जो है आपका ये आपका फ्यूल meter और बाकी आपका जो गाड़ी के आपका इंजन के टेम्परेचर का कितना अभी हीट है, कितना कूल है, उसका यहाँ पे आपको दिया गया है। हम बात करेंगे आज RPM meter के बारे में कि RPM meter का क्या यूज होता है, आप कैसे इससे मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं। तो RPM meter की डिज़ाइन अलग-अलग सब में हो सकती है लेकिन काम सबका सेम ही होता है। जैसे इसमें आप देख रहे हो कि इसमें डिजिटल है लेकिन हो सकता है आपकी गाड़ी में ये एनालॉग हो। यहाँ पे आपका एक राउंड सा सर्कल होगा, उसमें सुई बनी होगी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सेम तरीके से दोनों काम करते हैं। तो फिलहाल आज डेमो के लिए मैं आपको इसका यूज़ करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले अगर देखिए यहाँ पे जो A one two three four five लिखा गया है, आप देखेंगे तो यहाँ तक ऊपर एट तक है। तो जितने पे भी जो भी नंबर मेंशन है इसमें थाउजेंड से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो उतना RPM होता है ये। तो मतलब वन पे अगर आपकी कांटा है, सुई आपकी वन पे है तो आपका वन थाउजेंड RPM है, अगर फाइव पे है तो फाइव थाउजेंड RPM है, एंड लाइक that. सेकेंडली, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप लोगों को जानना चाहिए RPM meter से आप क्या समझ सकते हो कि अगर आप गाड़ी में बैठते हो तो गाड़ी में बैठते ही आप देखो अगर ये जो RPM है ये एट थाउजेंड तक है, इसका टॉप लिमिट एट थाउजेंड है, तो इसका मतलब जो गाड़ी है पेट्रोल गाड़ी है। अगर आपके पास डीजल गाड़ी होगी तो उसका RPM meter जो होगा सिक्स थाउजेंड तक ही होगा। तो हमेशा RPM meter डीजल में आपको सिक्स थाउजेंड तक मिलेगा हाईएस्ट, और पेट्रोल में आपको एट थाउजेंड तक मिलेगा। तो एक ये छोटी सी चीज़ है जिसको आप गाड़ी में बैठते देख सकते हो, गाड़ी आपकी पेट्रोल है डीजल है, पूछने की ज़रूरत नहीं किसी से, गाड़ी को स्टार्ट करने के पहले ही आप इसको जान जाओगे। तो सबसे पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट दोस्तों ये है कि जो एक आप कह सकते हो कि सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसमें अगर आप पेट्रोल गाड़ी आपकी है तो आपको 6000 RPM से ऊपर नहीं जाना है, मैक्सिमम लिमिट आपकी 6000 होनी चाहिए, क्योंकि उस उसके ऊपर जब आप जाते हैं तो RPM यहाँ पर रेड हो जाता है। That means कि आपकी गाड़ी के इंजन के लिए अब खतरा है। तो आपको 6000 के ऊपर RPM लेके नहीं जाना है, आपकी गाड़ी 6000 RPM के नीचे ही चलानी है इन एनी केस। चीज़ और क्या RPM का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों RPM का फुल फॉर्म होता है रेवोल्यूशन पर मिनट, मतलब आपके जो इंजन का क्रैंक होता है एक मिनट में कितने राउंड लगाता है, that is RPM.
जितने राउंड लगाएगा एक मिनट में उतने RPM होगा। अगर थाउजेंड राउंड लगा रहा है थाउजेंड RPM है, फाइव थाउजेंड लगा रहा है तो फाइव थाउजेंड RPM है। अब जितनी बार चक्कर लगाएगा उतना ज़्यादा फ्यूल भी कंज्यूम करेगा। तो यहाँ से आपको अगला इसका बेनिफिट समझ में आ जाएगा। अगला बेनिफिट दोस्तों है कि आपकी अपनी गाड़ी के RPM को हमेशा कम करके चलाना है। अगर जैसे आपको फ्यूल बचाना है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरी टियागो माइलेज नहीं दे रही है, मेरी स्विफ्ट माइलेज नहीं दे रही है, या फिर मेरी हुंडई आई टेन माइलेज नहीं दे रही है। सबके पास अलग गाड़ियाँ हैं, सबको माइलेज की समस्या आती है। तो चलाने की हैबिट पे माइलेज डिपेंड करता है। ये बात आप लोगों से मैं हमेशा बोलता हूँ, उसका रीज़न नहीं है। जैसे ही आप गाड़ी को बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होकर चलाओगे, बहुत ज़्यादा पुश करके चलाओगे, तो उसका RPM हमेशा ऊपर की तरफ रहेगा, हमेशा तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार पे रहेगा। मतलब एक मिनट में आपकी गाड़ी का जो क्रैंक है, जो उसका रेवोल्यूशन है, चार हज़ार, पाँच हज़ार बार हो रहा है। मतलब आपकी गाड़ी बहुत ही ज़्यादा फ्यूल कंज्यूम कर रही है। जब आप अपनी गाड़ी को RPM कम करके चलाएंगे, मतलब अपनी गाड़ी को आप प्यार से चलाएंगे, आराम से चलाएंगे, तो आपकी गाड़ी जो है अच्छा माइलेज देगी। अब बात आती है कि एक बढ़िया मतलब क्या स्वीट स्पॉट है, किस पे हमें गाड़ी को चलाना चाहिए, तो वेरी करता है देखो। लेकिन अगर आप बेस्ट माइलेज की बात करें तो 2000 RPM के आसपास अगर आप गाड़ी चला सकते हो, थोड़ा सा पेशेंस आप रख के अगर 2000 RPM के आसपास गाड़ी चलाओगे तो आपकी गाड़ी बहुत ही बेहतर माइलेज निकाल के देगी। लेकिन 2000 RPM पे आजकल लोग गाड़ी हमेशा नहीं चला पाते क्योंकि हाईवेज वगैरह बहुत अच्छे हो गए हैं, हंड्रेड की लिमिट है तो एटलीस्ट ढाई हज़ार तक तो चला ही जाता है। तो आप ढाई हज़ार की लिमिट मान के चलिए, अगर ढाई हज़ार RPM तक आपकी गाड़ी चला रहे हो तो अपनी गाड़ी का आप अच्छा माइलेज निकालेंगे। लेकिन अगर आप दो हज़ार पे चला रहे हैं तो आपकी गाड़ी का माइलेज बहुत अच्छा निकल के आएगा। जैसे मेरी गाड़ी है, अगर मैं हाईवे पे इसको 2000 RPM पे चलाता हूँ तो इसका जो स्पीड है करीब करीब 80 की स्पीड मेंटेन करती है। अगर मैं ढाई हज़ार RPM पे जाता हूँ तो करीब 95 की स्पीड ही मेंटेन कर लेती है, 95 टू 100 तक पहुँच जाती है। तो इसको मैं हमेशा दो हज़ार ढाई हज़ार की रेंज में चलाता हूँ और हाईवे पे मुझे ये गाड़ी आराम से बाईस तेईस का माइलेज देती है विदेशी। तो इस तरीके से माइलेज को आप यहाँ से मॉनिटर कर सकते हो। अगर आपकी गाड़ी माइलेज कम दे रही है तो अपने RPM meter पे थोड़ा सा अपनी निगाह बना के रखिए और धीरे धीरे इसे अपनी हैबिट में डाल दीजिए। एक बार आपकी हैबिट आराम से चलाने की पड़ जाएगी तो आप बहुत सारा पैसा फ्यूल पे बचा सकते हो। दोस्तों अगला पॉइंट, इससे अगर आप नए ड्राइवर हो तो आपको गियर शिफ्ट करने में भी हेल्प मिल सकती है। कई लोग जो नई नई गाड़ी सीखते हैं उनको समझ नहीं आता है कि मुझे कितने RPM पे अपने गियर को शिफ्ट करना चाहिए। तो दोस्तों उस केस में यहाँ RPM meter आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि जैसे ही आपका RPM जो है 2000 के ऊपर जा रहा है तो अपनी गाड़ी को आप हमेशा ऊपर वाले गियर में डाल दीजिए। और जैसे आपकी गाड़ी का RPM 1500 या 1000 के नीचे जा रहा है तो अपनी गाड़ी को आप हमेशा नीचे वाले गियर में डाल दीजिए। तो 2000 RPM के आसपास गाड़ी रखिए, उससे ऊपर मत खींचिए। कई लोगों को मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होकर गाड़ी चलाते हैं, 3000 4000 RPM पे जाके फिर गियर शिफ्ट अपना करते हैं, वो मत कीजिए।
आराम से आप 2000 RPM के आसपास गाड़ी चलाएंगे तो आपकी गाड़ी आपका अच्छा माइलेज देगी। और ये, ये चीज़ आपको गियर शिफ्ट करने में भी हेल्प करेगा, आपको अपना गियर कब चेंज करना है। वैसे कुछ गाड़ियों में आजकल इंडिकेटर यहाँ पे आ गया है, अपने आप दिखाता है कि आपको अब, अ, डाउन शिफ्ट करना है या फिर अप शिफ्ट करना है, लेकिन जिसमें में आपका इंडिकेटर गियर का नहीं आता है वो आप RPM से आराम से सीख सकते हो कि आपको कब अपनी गाड़ी का गियर ऊपर की तरफ डालना है, कब अपनी गाड़ी को निचले गियर में लेके जाना है। तो एक बहुत अच्छा बेनिफिट इसका ये है जो आप इससे चेक कर सकते हो। अगला पॉइंट दोस्तों ये है कि गाड़ी का जो, अ, इंजन का एक कह सकते हो आप हेल्थ है, वो भी इस RPM से आप मॉनिटर कर सकते हो। अगर आपकी गाड़ी का इंजन का हेल्थ अच्छा है तो आपकी गाड़ी का RPM जो है 1000 के आसपास हमेशा रहेगा। पेट्रोल गाड़ी का रहे तो आपकी गाड़ी का RPM, आइडल RPM उसको बोलते हैं, मतलब आप इतनी गाड़ी स्टार्ट करके छोड़ रखी है, 1000 के आसपास रहेगा और बिल्कुल भी फ्लैक्चुएट नहीं करेगा, ऊपर नीचे नहीं करेगा। अगर आपका RPM फ्लैक्चुएट कर रहा है इसका मतलब कि आपकी गाड़ी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, ट्यूनिंग में इशू हो सकता है, स्पार्क प्लग में इशू हो सकता है, हो सकता है आपका जो पेट्रोल है उसमें थोड़ा मॉइस्चर हो या कुछ भी इशू हो सकता है। तो गाड़ी का RPM हमेशा स्टेबल होना चाहिए। अगर गाड़ी का RPM स्टेबल है इसका मतलब कि आपकी गाड़ी की इंजन की हेल्थ अच्छी है। तो एक बेसिक चेक यहाँ से आप कर सकते हैं, ये आपको बता देगा। दूसरा दोस्तों ये चीज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि गाड़ी का आइडल RPM कितना होना चाहिए। तो पेट्रोल गाड़ी अगर आपके पास है तो पेट्रोल गाड़ी का आइडल RPM करीब करीब आपका होना चाहिए 800 से 1000। अगर आपके पास डीजल गाड़ी है तो उसका RPM होना चाहिए 600 टू 800, इतना RPM आपका होना चाहिए आइडल जब आपकी गाड़ी खड़ी है। इसके बाद अगर हम टू व्हीलर्स की बात कर लेते हैं, टू व्हीलर्स में RPM थोड़ा सा ज़्यादा होता है, उसमें आपका करीब 1400 से 1500 आपका आइडल RPM होता है। जैसे जैसे गाड़ी का इंजन का साइज़ बढ़ता है आइडल RPM कम होता जाता है, जैसे जैसे गाड़ी का इंजन का साइज़ छोटा होता है आइडल RPM बढ़ता जाता है। सिंपल सा लॉजिक है। अच्छा दोस्तों, इसके बाद आपके मन में शायद एक क्वेरी और आ रही होगी कि आपका आ, जो पेट्रोल इंजन होता है उसका जो ये RPM होता है 8000 तक क्यों होता है और डीजल का 6000 तक ही क्यों होता है। तो उसका रीज़न दोस्तों सिंपल सा क्या है कि जो डीजल इंजन होते हैं उसमें टॉर्क काफ़ी ज़्यादा होता है, मतलब उसमें ताकत काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर मैं लेमैन लैंग्वेज में बोलूँ, उसमें पुल करने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा होती है। कम RPM पे काफ़ी ज़्यादा लोड लेके वो पुल कर सकता है, इसीलिए उसमें बहुत ज़्यादा RPM देने की ज़रूरत नहीं होती है। कम RPM पे भी वो काफ़ी अच्छा काम कर जाता है। वहीं पेट्रोल इंजन जो होते हैं बहुत ज़्यादा क्विक होते हैं, लेकिन उसमें पुल करने की कैपेसिटी उतनी ज़्यादा नहीं होती है, इसलिए इसके RPM थोड़ा ज़्यादा होते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पेपी होते हैं, लेकिन टॉर्क इसमें उससे थोड़ा सा कम होता है। तो ये बेसिक रीज़न है, इसीलिए आपका जो पेट्रोल इंजन का RPM है 8000 तक होता है और डीजल का 6000 तक ही होता है। दोस्तों यही थे कुछ पॉइंट्स जो RPM meter के बारे में मुझे आपको बताने थे। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ी बहुत क्लैरिटी आपको इससे आई हो वीडियो को आप लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो चैनल पे लाता रहता हूँ और जल्द ही किसी नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आप लोगों के साथ फिर से मिलता हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर परिवार ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।